गाय के गोबर के बारे में, इसकी खास बात क्या है, इसके लाभ क्या हैं? देखिए, वैसे तो हर पशु गोबर देता है, भैंस भी गोबर दे रही है, गाय के गोबर में ऐसी क्या अनूठी बात है भाई? देखिए, गाय के गोबर से घर की सफाई होती है। पहले जमानों में जब मिट्टी के घर हुआ करते थे तो लोग गाय के गोबर को पानी में मिला करके घर की लिपाई करते थे, घर की सफाई करते थे, दीवारों को लीपते थे, जमीन को लीपते थे, साफ सफाई मेंटेन करने के लिए। तो गाय के गोबर से घर की सफाई भी होती है और उपलों का निर्माण भी होता है। गाय का गोबर कीटाणुनाशक तो होता ही है, रेडियो धर्मिता को यानी रेडियो एक्टिविटी को ये सोख लेता है। जो रेडियो एक्टिव किरणें हैं, रेडियो एक्टिव चीज़ें हैं, तरंगे हैं, उनको निश्चित रूप से ये सोख लेता है। और ये एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है क्योंकि आजकल मोबाइल फ़ोन्स के इस्तेमाल से और तमाम तरह के इंटरनेट के प्रयोग से जिस तरह से रेडियो एक्टिविटी बढ़ रही है और इससे जिस तरह की विचित्र बीमारियां लोगों को परेशान कर रही हैं, ऐसे समय में अगर हम गाय के गोबर का ज़्यादा इस्तेमाल करें या घर में थोड़ा बहुत भी गाय के गोबर का प्रयोग करें तो निश्चित रूप से रेडियो एक्टिविटी वाला पार्ट कम हो जाएगा और निश्चित रूप से इससे लाभ की प्राप्ति होगी। अगर आप कच्चे मकान में रहते हैं, मिट्टी के मकान में रहते हैं तो आपके पास बढ़िया अवसर है, आप गाय के गोबर से घर की लिपाई सफाई भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप पक्के मकान में रहते हैं तो एक गमले में मिट्टी के साथ गाय का गोबर मिला करके भी अगर आप घर में रखते हैं तो इससे आपको लाभ होगा। गाय का गोबर भूमि को उपजाऊ बनाता है। हम जानते हैं भारत एक कृषि प्रधान देश है और भारत में गाय की महत्ता इसलिए भी बहुत ज़्यादा है क्योंकि गाय के गोबर से जो खाद बनती है वो जमीन के लिए बहुत मूल्यवान होती है और गाय का गोबर निगेटिव एनर्जी को दूर करता है। इसीलिए आप देखें कि पूजा पाठ में या ख़ास तौर से पितरों के कार्य में या ख़ास तौर से हवन में हम गाय के गोबर से बने हुए उपलों का इस्तेमाल करते हैं ताकि जो उससे धुआं पैदा हो, जो उससे धूम्र पैदा हो, वो जो धुआं है वो निगेटिव एनर्जी को, नकारात्मक ऊर्जा को दूर कर सके। गाय के गोबर के उपलों पर हवन करने से, इसका धुआं करने से वातावरण शुद्ध होता है। आप बाकी लकड़ी पर हवन करके देखिए, अलग-अलग लकड़ी का अलग-अलग महत्व जरूर है, लेकिन गाय के गोबर के उपले को जलाने से या गाय के गोबर के उपले पर हवन करने से, घी से या हवन सामग्री से उसका जो फायदा होता है, उससे जिस तरह निगेटिविटी दूर होती है, उस तरह से निगेटिविटी किसी अन्य चीज से दूर नहीं होती।